साक्षात भगवान का रूप है वो। बोले गिरिराज भगवान की
जय।
शैलोस्मी, ऐसा बोला भी भगवान ने। भगवान ने बोला भी मैं हूं, मैं तुम्हारा रक्षक, ऐसा बोला भगवान। चमत्कार देखा है कृष्ण ने। भगवान का पूजन हुआ नारायण, खाना पाना सब हो गया और सब आनंद मनाते हुए जब वो निकलने लगे तब इंद्र को मालूम पड़ा ये कोई धुआं हुआ निकला नहीं, यज्ञ नहीं हुआ, क्या बात है। इंद्र को बड़ा क्रोध आया। उन्होंने सोचा 5 वर्ष के बालक ने मेरा इंद्र यज्ञ रोक दिया, अभी मैं देखता हूं। बारिश सामर्थक नाम के गुणों को आदेश दिया, बादलों को बरसाओ, बारिश आंधी तूफान ओले, और इस ब्रजमंडल को, बच्चे को, सबको खत्म कर दो। बारिश शुरू हो गई और वो बारिश नर आंधी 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 ओले तूफान, त्राहिमाम त्राहिमाम। भगवान की शरण आए सब लोग, बचा लो प्रभु, प्रभु बचा लो, बचा लो। भगवान श्याम सुंदर ने कहा डरो मत, डरो मत, डरो मत। तुमने अभी किसका पूजन किया? गिरिराज का। चलो गिरिराज हमारी रक्षा करेंगे। गिरिराज के पास पहुंचे नारायण, थोड़ा दूर आए थे। भगवान ने यूं ऐसे इच्छा मात्र पर्वत को अपने अंगुली के ऊपर धारण किया। बोलिए गिरिराज धरन भगवान की गिरिराज धरन भगवान की
जय। जय।
भगवान ने कहा कि अब ये गड्ढा हो गया है, इसके अंदर आओ, तुम आओ सारे लोग, अब तुम्हारी रक्षा होगी। सारे हजारों लाखों लाखों लोग उसके अंदर समाविष्ट हो गए। गिरिराज गोवर्धन पर्वत को भगवान ने 7 दिन तक अंगुली पर धारण किया। बारिश, आंधी, ओले, तूफान, पूरा ब्रजमंडल जलमग्न हो गया। एक आश्चर्य की घटना घटी, दुनिया के इतिहास में पहली बार। वहां पर ब्रजमंडल में हजारों गाय, जंगली शेर, भालू, चीते, हिरन, खरगोश और वो जीव जंतु जो जंगल में रहते थे उनका क्या हुआ? भाई बचे वो जो भगवान के छत्र के नीचे आए, लेकिन बाकी का क्या हुआ? अरे भगवान ने ऐसी प्रेरणा दी नारायण, सारे जीव जंतु वहीं पहुंच गए और वो जितने भी आते उतना बढ़ता जाता। भगवान की ऐसी माया, वहां लाखों लाखों जीव जंतु भगवान के पास है। वही हाथी, वही शेर, वही भालू, वही चीते, वही खरगोश, वही हिरन, सब भगवान के पास है, भगवान के नीचे।
किसी के भी मन में हिंसा नहीं है। अब वो छोटे छोटे बच्चे बैठे थे तो क्या वो समाधि लगा के बैठे थे? उनको बड़ा मजा आ रहा था। वो हाथी के सूंड को लेकर लटक रहे थे और वो शेर भालू चीते के बालों को पकड़ के खेल रहे थे और वो भी आराम कर रहे थे। 7 दिन तक आनंद आया। आज भगवान ने जीव जंतु दुनिया के सारे जीवों का आह्वान किया, ये देखो मैं भगवान और यहां अहिंसा, ये सारे अपने मेरे लोग हैं। अद्भुत लीला की भगवान ने। आप कभी ऐसा चित्र की कल्पना करना, ऐसा चित्र आज तक कभी किसी ने नहीं बनाया। लेकिन वास्तविकता तो यही है, ऐसा गिरिराज गोवर्धन पर्वत उठाया भगवान ने, वहां सारे जीव जंतु भगवान के पास है। 7 दिन हुए नारायण। इंद्र ने कहा और बरसाओ और बरसाओ। बादलों ने कहा टंकी खाली हो गई, पानी खत्म, कहां से बरसाए अब। अहंकार टूटा और नारायण भगवान के चरणों में वहां पहुंच गया। भगवान ने गिरिराज गोवर्धन को जहां का वहीं रखा। सारे जीव जंतु जिधर से आए थे ना उधर भगवान को प्रणाम करके चले गए। बोलिए गिरिराज धरण भगवान की। बहुत सुंदर लीला है भगवान की ये। मैंने बड़े संक्षेप में आपको सुनाया है। ये आपके कथा का अंतिम दिन भी है और बहुत सारी लीलाएं बाकी हैं महाराज। <laughs> भगवान ने अपनी भगवत्ता को प्रकट करने के बाद रास लीला की है। पहले भगवान ने दिखा दिया मैं भगवान हूं, उसके बाद रास लीला। बहुत सुंदर है रास, माने जीवात्मा का परमेश्वर से मिलना है। गोपी गीत का <coughs> गान हुआ। भगवान ने अनेकों लीलाओं में नारायण युगल गीत का गान, अरिष्टासुर का उद्धार किया, केशी असुर का उद्धार किया। उसके बाद नारद जी महाराज जी का आगमन हुआ। नारद जी महाराज जी ने कंस को कहा कि बेटा भगवान का आगमन हो गया है। एक बात मैं आपको सुना कि मैं इस कथा को एकदम छलांग लगा के आगे ले जाऊंगा। आप जब भी नारद जी महाराज जी का चरित्र सुनते हो तो कुछ गड़बड़ लगता है ना। आपको मैं बोलूं आओ नारद आओ नारद तो आपको बड़ा बुरा लगेगा। नारद की उपमा आप सहन नहीं कर पाओगे, क्योंकि नारद को लोगों ने दिखाया ऐसा है, कली का नारद झगड़ा लगाता है ये वो ऐसा। लेकिन नारद, नारदो देवदर्शन, विरक्ता नाम शिरोमणि। आपको भगवान का दर्शन करना हो तो नारद के दर्शन करो, भगवान के दर्शन हो जाते हैं। परम वैराग्य संपन्न, अहिंसा के प्रतिमूर्ति, परम साधुता में स्थित वो व्यक्ति के आपका झगड़ा लगाएगा। केवल इन कथाकारों को चाहिए था कोई हंसाने वाला पात्र, तो नारद को बना दिया। और यहां पर भी मैंने आपको पहले भी दशम स्कंद में सावधान किया, ये कमल का फूल पता नहीं लोगों ने कहां से लाया, भागवत में नहीं है वो। नारद जी महाराज जी ने परिचय कराया नारायण। मैं आपको अब एक छाया आपके सामने नक्शा रख देता हूं। आकाशवाणी ने क्या बोला था? अस्यास्त्वामष्टमो गर्भो, आठवें संतान के द्वारा तुम मारे जाओगे। लेकिन वो आठवीं संतान क्या होगी वो आकाशवाणी नहीं बोला था। वो मनुष्य होगा, गंधर्व होगा, यक्ष होगा, देवता होगा, भगवान होगा, कौन होगा ये आकाशवाणी ने नहीं बताया था, परिचय नहीं था वहां। लेकिन जब नारद जी महाराज जी आए तो नारद जी महाराज जी ने परोक्ष प्रिया ही देवा, परोक्ष वाणी बोली। क्या परोक्ष वाणी? वो कमल उमलों का फूल नहीं। नारद जी महाराज ने कहा बेटा सावधान, असुरों के अत्याचार से ये पृथ्वी बड़ी पीड़ित हो गई है, भगवान का अवतार होने वाला है। इतना बोल के चले गए महाराज। और उसके बाद फिर कंस के मन में उस आठवें में भगवत भाव का जागरण हो गया। आठवां और कोई नहीं, भगवान है, आठवां भगवान है। आठवें में भगवत भाव का जागरण नारद जी महाराज जी के दर्शन के बाद हुआ। यदि नारद जी महाराज जी नहीं आते तो आठवें में भगवत भाव का जागरण कभी नहीं होता। और उसके बाद नारद जी महाराज जी आने के बाद जब वो याद कर रहा था ना आठवें को, तो भगवान के रूप में अपश्यत तन्मयम जगत, वो कृष्णमय विष्णुमय देख रहा था, हर चीज में विष्णु देख रहा था। आठवें में भी विष्णु। अच्छा, पहले को मारा विष्णु समझ के, दूसरे को मारा विष्णु समझ, आठवां माने वही विष्णु। नारद जी महाराज के बाद ही उसके ऊपर कृपा हुई और उस आठवें में भगवत भाव का जागरण हुआ। लेकिन अभी तक मालूम नहीं वो आठवां है कहां। दशमस्त्वमसि, ये तो परोक्ष बोध है। दो प्रकार का ज्ञान होता है, एक परोक्ष ज्ञान और दूसरा अपरोक्ष ज्ञान। सत्यम ज्ञान अनंतम ब्रह्म। तुमको नहीं मिला? बोले नहीं मिला। नारद जी महाराज ने कहा वही तो गोकुल में इतने सारे असुरों तुमने भेजे और सब गए, वापस नहीं आए। तुमको इतना भी पता नहीं चला तुम्हारे गुप्तचरों से तुम्हारे जितने भी असुर कहां तक पहुंचे? गोकुल तक, और उसके बाद यद्गत्वा न निवर्तन्ते, गायब। इसका मतलब तुमको मारने वाला और कोई नहीं है, ये गोकुल में रहने वाला कृष्ण, और यही वसुदेव और नंद बाबा का बालक है, और ये भगवान है, भगवान तत्वमसि यत् साक्षात अपरोक्षात ब्रह्म। नारद जी महाराज जी दोबारा जब आए तो भगवान का परिचय हो गया। नारायण, ओहो यही भगवान है। अब वो बात अलग है, उसने स्वीकार नहीं किया। साधना की कमी हो तो गुरु के उपदेश भी फलित नहीं होते हैं। हमारे अंतःकरण में समझ की योग्यता ना हो तो गुरु कितना भी बड़ा उपदेश करे तो वो बात समझ में नहीं आती है। यह हमारी कमी है, ये गुरु के उपदेशों की कमी नहीं है। लेकिन वो उपदेश भी व्यर्थ नहीं जाते, उसका फल मिलता है। यहाँ कंस को भी फल मिला। आज वो याद कर रहा था आठवें को, माने भगवान को याद कर रहा था। अब वो सोचने लगा कि मैं उस आठवें को जो भगवान विष्णु का रूप है, अवतार धारण किया, मैं कैसे मारूं। तो उन्होंने योजना बनाई नारायण मथुरा में लाने के लिए। अक्रूर जी महाराज जी को भेजा और भेज करके नंद बाबा, बलराम जी महाराज, सारे लोगों को वृंदावन से मथुरा बुलाया। भगवान श्याम सुंदर मथुरा में प्रवेश करने लगे। नारायण, यहाँ बड़ा सुंदर प्रकरण है, अब इसको छोड़े बिना कोई गति नहीं है। भगवान मथुरा में प्रवेश कर गए। भगवान ने हजारों सैनिकों को मारा और वहां धनुष रखा था उसका भंग कर दिया। दूसरे दिन सुबह सभी लोग पहुंचे जहां पर बड़े बड़े असुर लोग, बड़े बड़े पहलवान लोग कुश्तियां करके, कुश्तियां लड़कर कंस को प्रसन्न करने वाले थे अखाड़े में। भगवान श्याम सुंदर भी वहां जाने लगे। कोलिया पीठ नाम का हाथी भगवान को मारने के लिए आया द्वार पर, उसको भगवान ने मार दिया। भगवान अंदर प्रवेश कर गए और वहां भगवान श्री कृष्ण और बलराम जी महाराज दोनों के साथ मुष्टिक और चाणूर ने मल्लयुद्ध की घोषणा कर दी। और उस मल्लयुद्ध में भगवान ने सारे असुरों को मार दिया, पहलवानों को। ऊपर बैठा था कंस और वो कंस जोर जोर से बोल रहा था, नारायण मारो पकड़ो इसको। लेकिन भगवान श्याम सुंदर मचान के ऊपर गए और कंस को पकड़ा भगवान ने और नीचे गिरा दिया। भगवान उसके ऊपर कूद गए और उतने में ही कंस का उद्धार हो गया। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की। भगवान श्याम सुंदर कंस को मार करके मथुरा के राजा नहीं बने।
उन्होंने अपने नाना को उग्रसेन को राज्याभिषेक करके राजगद्दी पर बिठा दिया, हाथ जोड़ के खड़े हुए और भगवान ने कहा आप हमारे सम्राट हैं, हम आपके सेवक हैं। भगवान श्याम सुंदर कारागृह में जाके अपने माता पिता का उद्धार करते हैं, उनके चरणों में प्रणाम करते हैं और उसके बाद भगवान श्याम सुंदर उज्जैन चले आते हैं, उज्जैनी सांदीपनि आश्रम में, और वहां केवल 64 दिन रहते हैं। भगवान विद्या को अध्ययन करके वापस आए और भगवान ने उद्धव जी महाराज जी को गोपियों को संदेश देने के लिए वृंदावन भेजा, अक्रूर जी महाराज जी को इंद्रप्रस्थ का संदेश लेने के लिए इंद्रप्रस्थ भेजा। भगवान श्याम सुंदर अब अपने साम्राज्य को मजबूत करने लगे, धर्म की स्थापना करने के लिए। लेकिन अस्थि और प्राप्ति कंस की पत्नियां थी, वो दोनों चले गए। मगध का सम्राट जरासंध उनका पिता था। भगवान के ऊपर 70 बार आक्रमण किया जरासंध ने, भगवान ने 17 बार उनको परास्त कर दिया। काल यवन का भी भगवान ने उद्धार कर दिया। 18वीं बार जरासंध भगवान के ऊपर आक्रमण करना चाहता था, लेकिन भगवान को युद्ध पसंद नहीं है। भगवान हमेशा युद्ध से बचने की कोशिश करते हैं। भगवान श्याम सुंदर ने सोचा, बहुत लंबे समय तक संघर्ष करने से आदमी की ताकत समाप्त हो जाती है और उस समय फिर समाज की ताकत खत्म हो जाती है और वो अपने समाज और राष्ट्र का विकास नहीं कर पाता है। इसलिए आदमी को बहुत लंबे संघर्ष से बचना चाहिए। यदि विकास चाहिए तो संघर्ष से बचना चाहिए, और संघर्ष से बच के यदि विकसित हो सकते हो तो संघर्ष से तो बचना ही चाहिए। भगवान ने निर्णय लिया कि अब हम मथुरा में रहेंगे। भगवान ने एक बहुत सुंदर चारों ओर नारायण विशाल एक नगरी का निर्माण किया। जल के अंदर 48 कोस चौरस चौरस थी वो। समुद्र के अंदर एक विशाल नगरी का निर्माण किया भगवान ने। चारों वर्णों के लोगों को भगवान ने भेज दिया द्वारका। कृष्ण भगवान बलराम जी महाराज मथुरा में थे। जरासंध ने आक्रमण कर दिया, भगवान भागे वहां से और भगवान चले गए नारायण द्वारका। जरासंध को लगा कि रास्ते में उसने जंगल में आग लगा दी थी, उसमें जल के मारे गए, वापस आ गया वो। भगवान श्याम सुंदर अब द्वारकाधीश बने। विशाल उस नगरी में भगवान श्याम सुंदर रहते थे नारायण। वो कोई सामान्य नगरी नहीं थी, आनर्त देश था वो, बहुत बड़ा। वो तो राजधानी थी भगवान के समुद्र के अंदर द्वारका। साम्राज्य बहुत बड़ा था, आनर्त देश था वो।
आनर्त देश के राजा रैवत थे, उन्होंने अपने बेटी रेवती का विवाह बलराम जी महाराज जी के साथ कराया और वो सारा का सारा राज्य उपहार के रूप में भगवान को प्रदान कर दिया था। भगवान श्री कृष्ण के साथ नारायण विवाह रुक्मिणी का हुआ। ये भी बड़ा मजेदार प्रसंग है। रुक्मिणी ने भगवान को चिट्ठी लिखी, उसका एक कारण था। हमारे सनातन धर्म में एक ही बार विवाह होता है। ये जो डाइवोर्स और ये तलाक हमारी परंपरा नहीं है। केवल हिंदुस्तान में सती पतिव्रता ये शब्द है, दुनिया में कहीं भी शब्द नहीं है। अच्छा, एक बात मैं बोल ही देता हूँ स्वामी जी महाराज, हाँ, अब स्वामी जी का आशीर्वाद भी अपने को लेना है। ये पतिव्रता केवल स्त्रियां नहीं होती हैं, पतिव्रता पुरुष भी होता है। पतिव्रता माने अपने पति को छोड़कर नहीं जीने की भावना। इतना प्रेम पराकाष्ठा का, इतना प्रेम है, इतना प्रेम है कि हम अपने पति को छोड़कर एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकते। और ये प्रेम संभव है कि नहीं? हाँ, संभव है। यहां जितने भी लोग हैं ना, सब में संभव है। यहां प्रत्येक माता ने अपने पति को जरूर बोला होगा, तुम्हारे बिना हम जीवित नहीं रह सकते। यहां जितने भी माता हैं उन्होंने कम से कम एक बार तो जरूर बोला होगा, तुम्हारे बिना हमारा क्या होगा, ऐसा बोला होगा, होगा होगा। अच्छा चलो, यही तो प्रेम, यही तो पतिव्रता है, और क्या है? अपने पति के प्रति जो अगाध प्रेम है उसके बिना नहीं रहने, वही तो पतिव्रता है, और कुछ नहीं है। घबराओ मत। <laughs> वो सती जाना ये तो वो बहुत दूर की बात नहीं है, वो है ही नहीं। वो तो केवल आपतकाल में अपने शरीर की धर्म की रक्षा करने के लिए हो। ये भाव पुरुष में संभव है कि नहीं है? हाँ, संभव है। या हमारे एक महापुरुष बैठे हैं अपने गाल में हाथ लगा के, इनका नाम क्या है? नाम क्या है उनका? चश्मा लगाए हैं, आपने अखाड़े को भेंट किया जिनको, क्या नाम है? नाम क्या है उनका? रवि कुमार जी, जो हमसे संपर्क में रहते हैं। रवि कुमार जी की पत्नी ने इनको जरूर बोला होगा, एक आधा बाल तो जरूर बोला होगा, तुम्हारे बिना मैं नहीं रह सकती, जरूर बोला होगा। और मैं पूरे दावे के साथ कहता हूं, रवि कुमार ने भी अपनी पत्नी को जरूर बोला होगा कि तुम्हारे बिना मैं भी नहीं रह सकता हूं।
हाँ, ये भारत देश है। नारायण, शादी होने के बाद पति पत्नी में ऐसा प्रेम होता है, तुम्हारे बिना हम नहीं, बुरा नहीं है, इसको आसक्ति मत मानो। ये पति पत्नी का आदर्श प्रेम है और इस प्रेम को इतना बढ़ाओ, इतना बढ़ाओ, इतना बढ़ाओ, घटाओ मत, <laughs> इसको बढ़ाओ। <laughs> ये आसक्ति नहीं है ये। हाँ, आपका जितना प्रेम बढ़ेगा, जितना बढ़ेगा, जितना बढ़ेगा, वो दया करुणा के रूप में बदल जाएगा। वो धर्म है, पति पत्नी का प्रेम परम धर्म है। ये पुरुष में भी है, स्त्री में भी है। इसलिए अखंडानंद जी महाराज जी कहते हैं पतिव्रता पुरुष भी होते हैं, स्त्रियां भी होती हैं। ये दोनों भाव है उसके अंदर का। और यहाँ केवल एक ही बार शादी होती है, इसलिए शादी के पहले थोड़ा सा ठोक पीट लेना चाहिए, हा? थोड़ा देख लेना चाहिए। ये स्वयंवर क्या है, यही तो है। स्वयंवर माने शादी करने के पहले थोड़ा सा देख लेंगे। स्वयंवर माने स्वयंवर, खुद उसका चयन करना या जो पसंद का है उसको स्वीकार करना। अभी भगवान श्याम सुंदर को सुना और सुनने के बाद रुक्मिणी ने निर्णय किया कि मैं भगवान को स्वीकार करती हूँ। एक ही जीवन में केवल एक ही बार स्वीकार करना है पति के रूप में, और वो सार्थक था। वो बहुत सनातनी परंपरा की धार्मिक भावना थी। ये आजकल जो लेटर लिखते हैं वो नहीं है। आजकल तो लोग कई लेटर जेब में लेके चलते हैं, इधर एक लेटर है, इधर एक लेटर है, इधर एक लेटर है, इधर एक लेटर है। वैलेंटाइन डे मनाते हैं लोग। वैलेंटाइन डे में कोई एक को गुलाब थोड़ी दिया जाता है, उस दिन तो बहुत सारे गुलाब खरीदे जाते हैं और हर जेब में दो चार दो चार गुलाब पड़े रहते हैं। पता नहीं कितने लोगों को गुलाब देना है। Happy Valentine. ये हमारी सनातनी परंपरा नहीं है। एक व्यक्ति केवल जीवन में गुलाब पाने का केवल एक व्यक्ति है बस। अब वो कौन होगा? वो केवल एक ही व्यक्ति होगा जिसको हम हैप्पी वैलेंटाइन बोलेंगे। और अंतिम बार, पहली बार और अंतिम बार। और वो अंतिम बार की बात थी रुक्मिणी की। आप अपने लेटर से रुक्मिणी के लेटर की तुलना मत करो। कई लोग बोलते हैं रुक्मिणी ने भी तो लव लेटर लिखा था, चलो हम भी लिखते हैं। तुम कितने लिख चुके हो अभी तक? उन्होंने नारायण भगवान को लेटर लिखा, प्रभु मैंने तुमको स्वीकार कर लिया है।
और तुम आके मेरे को ले जाओ, नहीं तो मैं इस शरीर को छोड़ दूं। भगवान भी समझ गए। शिशुपाल के साथ उनका विवाह होने वाला था, लेकिन भगवान पहुंचे नारायण और वहां जाकर के भगवान ने उनका हरण किया है। हरण माने बलात्, अपने शौर्य वीरता का मूल्य चुकाते हुए, पलायन नहीं है न अपहरण, अपितु हरण, ये तीन चीजें अलग अलग हैं। अपहरण माने छिपा के ले जाना, पलायन माने नजर बचा के भाग जाना। रुक्मिणी ने भगवान को सावधान किया, हम पलायन नहीं करेंगे और न अपहरण होगा मेरा, तो बोले हरण। हरण माने दिन के उजाले में सबके सामने वीरता का मूल्य चुकाते हुए एक शेर की तरह आप मेरे को ले जाओगे। वही किया भगवान ने, और द्वारका में ले जाके भगवान ने विवाह किया। बोले रुक्मिणी हरण भगवान की। उसी प्रकार भगवान के और भी 8 विवाह हुए और भी 16,100 के साथ भगवान का विवाह हुआ। भगवान की पत्नियां हैं 16,108। बहुत सारा प्रसंग मैंने छोड़ दिया, वो अगली कथा के लिए। प्रत्येक पत्नी के भगवान के 8-8 बच्चे, 10-10 बच्चे, 8 नहीं 10 बच्चे हैं। अब गिनती करते रहिए आप। विशाल साम्राज्य नारायण भगवान श्याम सुंदर का। भगवान श्याम सुंदर ने द्वारका में एक बहुत बड़ा उपवन आश्रम के रूप में स्थापित किया था और उस उपवन में अनेकों साधु महात्माओं का आगमन होता था। नारद जी महाराज, असित, कण्व, गौतम आदि आदि, और भगवान के पुत्र पौत्र जाके महात्माओं की सेवा करते थे। भगवान स्वयं जाके सेवा करते थे, चरण धोते थे, भगवान महात्माओं के प्रक्षालन करते थे, अपने पीताम्बर से पैर पूछते थे। आदर्श मर्यादा भगवान होते हुए भी साधु महात्माओं के प्रति अगाध प्रेम था भगवान का। विनाश काले विपरीत बुद्धि एक की बात है। भगवान ने सांब जो जाम्बवती का बेटा था, भगवान ने कहा जाओ महात्माओं की सेवा करो। जब सांब वहां गए नारायण, सेवा करते करते उनके मन में एक प्रश्न उठा। प्रश्न तो सही था, लेकिन उसका उत्तर खुद देने का वो प्रयत्न कर रहे थे, इसलिए वो गलत हो गया।
उनको लगा कि यहाँ इतने सारे महात्मा लोग बैठे हैं, ये महात्मा है भी कि नहीं, या बढ़िया बढ़िया भोजन करते हैं और सोते रहते हैं। यहाँ भी कई बार लोग आते हैं और देखते हैं सारे महात्मा भंडारे के लिए भाग रहे, भंडारे के लिए भाग रहे, भंडारे के लिए भाग रहे हैं। किसी के मन में प्रश्न उठ सकता है कि ये भंडारे खाते दिन भर घूमते हैं कि कुछ साधना भी करते हैं। इस कुंभ में हजारों हजारों ऐसे साधु है नारायण। ओहो, परम वैराग्य संपन्न, ज्ञान संपन्न, श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ। आपको मालूम कैसे पड़ेंगे? नहीं मालूम पड़ेंगे। अभी शाम को भी कहां मालूम पड़ा? शाम ने सोचा कि मैं परीक्षा लूंगा तब मानूंगा ये महात्मा है कि नहीं। उन्होंने एक लड़के को लड़की बना दिया, पेट पर बहुत सारे कपड़े बांध दिए और जाकर के महात्माओं के सामने प्रार्थना की, प्रभु ये हमारी बहू है, गर्भवती है, अब ये बताओ कि इसको लड़का होगा कि लड़की। उनका अपना गणित था, वो सोच रहे थे कि महात्मा जो भी बोलेगा वो गलत। महात्मा जी बोले कि बेटा बेटा होगा तो भी गलत, बेटी बोला तो भी, एक बेटा एक बेटी बोले तो भी, दो बेटा बोले तो भी, दो बेटी बोले तो भी। महात्माओं को ऐसा वो फंसाना चाहते थे, जो भी बोले वो गलत होगा और उसके बाद फिर महात्माओं का मजाक उड़ाएंगे, तुम लोग तो भोजन भट्ट हो। महात्माओं ने ध्यान से देखा, ओ अच्छा हमारी परीक्षा ले रहा है। अविनीता विनीतवत। महात्माओं ने कहा कि तुम अविनीत हो, तुमको परीक्षा लेने का तरीका आता नहीं है। आपके मन में प्रश्न उठे तो सभ्य तरीके से उसको हल करना चाहिए, उसमें असभ्यता नहीं होना चाहिए। हाथ जोड़ के खड़े हो जाते, कोई प्रश्न पूछते, अपने मन की बात उनके चरणों में रखते और उसका उत्तर महात्मा लोग बहुत अच्छी तरह से दे देते हैं। महात्माओं ने कहा, बच्चों इसके पेट से मूसल पैदा होगा, मूसल लोहे का, और उस लोहे के मूसल से सारे यदुवंशियों का विनाश हो जाएगा। बच्चे घबरा गए, वहां से भागे, दूर जाकर के पेट खोल के देखा तो लोहे का मूसल। बच्चे घबरा गए, वसुदेव जी महाराज के पास जाके उन्होंने मूसल रखा, सारी कहानी सुना दी। वसुदेव जी महाराज ने कहा कि ये मूसल समुद्र में ले जाओ और वहां रगड़ के उसका आटा बना के समुद्र में बहा देना, ये हमारा क्या करेगा। आदमी का अलग गणित। लेकिन जब उसको पीसा और चूरा बना के समुद्र में बहा दिया नारायण, पहले कितने मुसल थे? एक। और जब उसका चूरा बना दिया तो कितना मुसल बने? लाखों करोड़ों कन बने। और वो एर का नाम के घास के जड़ों में जाके बैठ गए नारायण और प्रतीक्षा करने लगे यदुवंशियों के विनाश की।
लेकिन ये बात किसी ने भी भगवान को नहीं बताई। 125 वर्ष की उम्र है भगवान की। देवताओं ने भगवान से प्रार्थना की, प्रभु आपके अवतार का प्रयोजन पूरा हो गया है और आप अपने धराधाम को आ जाइए। भगवान ने कहा रुको, अभी थोड़ा समय बाकी है, यदुवंशियों का विनाश होने के बाद मैं अपने अवतार कार्य को पूरा करूंगा। भगवान अवतार कार्य पूरा करने की योजना बनाने लगे। भगवान श्याम सुंदर ने स्त्रियों को शंखोद्धार क्षेत्र में जाने का आदेश दिया और पुरुषों को प्रभास क्षेत्र में। जब भगवान ये आदेश दे रहे थे उस समय उद्धव जी महाराज केवल एकमात्र ऐसा यदुवंशी था जो भगवान के मन को पढ़ सकता था। वो भगवान के सच्चे शिष्य थे और सच्चे शिष्य की पहचान भी यही है जो गुरु के मन को पढ़ सके। उन्होंने भगवान के चरणों में प्रार्थना की, प्रभु आप अवतार कार्य पूरा कर रहे हो, लेकिन आपके चरणों का वियोग मैं सहन नहीं कर पाऊंगा, आप मेरे को साथ ले चलो। भगवान ने कहा कि उद्धव, मेरे जाने के बाद धर्म प्रचार तुमको करना है, तुमको रह करके धर्म की बात को आगे बढ़ाना है और तुमको मैं ज्ञान प्रदान करूंगा। ज्ञान, यहाँ 11वें स्कंद में भगवान ने उद्धव जी को ज्ञान का उपदेश किया है। बहुत सुंदर उपदेश है। भगवान के तीन शिष्य हुए नारायण, अर्जुन है, उद्धव है और तीसरे शिष्य हैं मैत्रेय जी महाराज। बहुत सुंदर 11वें स्कंद में ज्ञान का उपदेश किया। समय के अभाव में हम इसको विराम दे रहे हैं। और भगवान ने आदेश दिया कि तुम चले जाओ बद्रिकाश्रम और बद्रिकाश्रम में जा करके तपस्या करो। जो मैंने ये साधना तुमको बता दी, ये साधना करो। वहाँ गर्म कुंड है, गर्म कुंड में स्नान करना, भगवान के दर्शन करना और मेरी आराधना करना। भगवान का आदेश मान करके नारायण <clears throat> Uddhav ji महाराज जी जाने लगे और इधर प्रभास क्षेत्र में बैठकर यज्ञ याग का आयोजन हुआ और यज्ञ याग का आयोजन होने के बाद सब लोग बैठ के भोजन करने लगे यदुवंशी। इस कथा को अब विराम मिलने वाला है थोड़े समय के बाद।
कितनी आश्चर्य की बात, भगवान के वो वंशज यदुवंशी यादव लोग, और वो भगवान के साथ रहने के बाद भी भगवान को नहीं समझ पाए। सारी दुनिया भगवान के तरफ दृष्टि रख के थी, दुनिया के सारे साधक भगवान को भगवान मान के वहां जाके चरण छूते थे, और सारे यदुवंशी अपना रिश्तेदार मानते थे। भगवान के सामने दारू पीने लगे, भोजन के बाद दारू पी रहे थे वो। भगवान ने समझाया लेकिन किसी ने माना नहीं। नशा में आपस में अपशब्द बोलने लगे, भयंकर युद्ध शुरू हो गया, एक दूसरे को मारने लगे, शस्त्र अस्त्र समाप्त हो गए। वो एर का नाम की घास उठा के मारते, जिसको चोट लग जाती वो सामने वाला मर जाता। सारे यदुवंशी यादव मारे गए नारायण। बलराम जी महाराज जी ने भी अपने अवतार कार्य को पूरा कर दिया। केवल बचे हैं भगवान श्री कृष्ण। दुबला पतला शरीर है भगवान का। आप कल्पना करो, लाखों लाखों वीर भगवान के सामने मरे पड़े हैं, अकेले बचे भगवान। और उस समय भगवान कैसे थे? शुकदेव जी महाराज जी कहने, वृक्ष मूलम उपाश्रयम, अपने आत्मा में स्थित है भगवान। वृक्ष माने आत्मा ऊर्ध्वमूल, और अपने आत्मा में स्थित होकर परम आनंद का अनुभव कर रहे हैं वो। और वो सारी घटनाओं को भगवान स्वप्नवत देख रहे थे। आत्माधिष्ठान मैं हूं, और ये आत्माधिष्ठान मेरे में सारा स्वप्न है। और वो स्वप्न शांति का हो चाहे अशांति का, स्वप्न तो स्वप्न है। आप स्वप्न में जो भी कुछ देख रहे हैं वो स्वप्न है। आप विकास का देख रहे हो तो भी, विनाश का देख रहे हो तो भी, जीने का देख रहे तो भी, मरने का देख रहे तो भी, आत्माधिष्ठान में भगवान स्थिर है। बाहर में एक पेड़ है पीपल का, उसके नीचे बैठे हैं, बाएं पैर के ऊपर दाहिना पैर भगवान का, और आनंद में मग्न भगवान श्याम सुंदर। <clears throat> उसी समय नारायण जरा नाम का एक व्याध आता है और भगवान के पैर को देखकर उसको भ्रम हो जाता है, ये हिरन है, तीर मारता है। और वही तीर जो मूसल का टुकड़ा बचा हुआ था उसी का तीर बनाया गया था वो।
और वो तीर भगवान के पैर में लग जाता है। दौड़ करके आता है व्याध, देखता है भगवान के पैर में तीर लगा। भगवान भी उस समय भी दया करते मारने वाले के ऊपर भी। भगवान कहते कि तुमने मेरे ऊपर बहुत बड़ी कृपा की, दया की, तुमको मैं अपने धाम को पहुंचा देता हूं। भगवान ने उनको अपने धाम पहुंचा दिया। अभी भगवान शांति से बैठे हुए हैं। उसी समय मैत्रेय जी महाराज का आगमन हुआ। मैत्रेय जी महाराज ने भगवान के चरणों में नमन करके भगवान की आज्ञा ली, बैठ के अपने गुरु के साथ एक रूप होने का अनुभव करने लगे। और उधर बद्री नारायण भेज दिया था उद्धव जी महाराज को। उद्धव जी महाराज का मन नहीं लगा, महाराज वापस आ गए। और वो ढूंढते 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 वहां पहुंचे जहां पीपल के पेड़ के नीचे प्रभास क्षेत्र में मैत्रेय जी महाराज सामने बैठे हैं। भगवान ऊपर पत्थर के ऊपर विराज रहे हैं। भगवान के चरणों में साष्टांग प्रणिपात किया। भगवान ने देखा आंख उठा के, ओहो, भगवान तृप्त हो गए। आज दो शिष्य हैं। कितना बड़ा आश्चर्य, द्वारकाधीश भगवान, लाखों करोड़ों जिनके अनुयायी, और जब भगवान शरीर छोड़ने जा रहे हैं उस समय भगवान के पास केवल दो लोग हैं, दो शिष्य भगवान के, मैत्रेय जी महाराज और उद्धव जी महाराज। मैत्रेय जी महाराज और उद्धव जी महाराज की आंखों में अश्रु प्रवाहित हैं और वो भगवान के साथ समर्पण का भाव है, प्रभु का विरह है। आकाश में देवतागण उपस्थित हैं, फूलों की वर्षा करना चाहते हैं। भगवान श्याम सुंदर ने आदेश दिया, नारायण दारू को पहले आदेश दे दिया था, तुम जा करके द्वारका में बता देना विनाश की घटना, और अर्जुन को कहना कि वज्रनाभ एक बालक बचा हुआ है, उसको लेकर मथुरा में जाके उसको मथुरा का राजा बना देना, 7 दिन के अंदर द्वारका नगरी को छोड़ना है। ये सारी चीजें भगवान ने दारू को बता दी थी पहले ही। दारुक वहां से चला गया नारायण, और जैसा भगवान का आदेश था वैसे ही अर्जुन ने किया। वज्रनाभ को ला करके मथुरा का राजा बना दिया। भगवान श्याम सुंदर आनंद मग्न अवस्था में बैठे हैं और देवता लोग देखना चाहते थे भगवान का स्वधाम गमन कैसा होगा, भगवान अपना शरीर कैसे छोड़ेंगे, ये देखना चाहते थे। लेकिन यह शुकदेव जी महाराज जी कहते आश्चर्य की बात, देवादयो ब्रह्म मुख्या न विशंतम स्वधामनि अभिज्ञात गतिं कृष्ण ददृशुश्चाति विस्मिता।
वहां पर एक अलौकिक प्रकाश पुंज पैदा हो गया नारायण, एक नीली रोशनी छा गई और वो इतनी तेज नीली रोशनी थी, सभी देवी देवताओं की आंखें चौंधिया गई और बंद हो गई। और वो क्षण बड़ा छोटा सा था, वो जैसे आंख बंद हुई और उन्होंने खोली और उतने में ही भगवान वहां से अदृश्य हो गए। भगवान अपने स्वधाम चले गए। बोलिए द्वारकाधीश भगवान की, द्वारकाधीश भगवान की
जय। जय।
भगवान का स्वधाम गमन हो गया नारायण। यहीं तक आपकी भागवत की कथा है। सातवां दिन पूरा हुआ। तक्षक नाग डसने का श्राप मिला हुआ है राजा परीक्षित को। सुखदेव जी महाराज ने सावधान किया राजा परीक्षित को, राजन और कुछ सुनना चाहते हो क्या? तुम निश्चय करो मैं आत्मा हूं, मैं शरीर नहीं हूं। तुम आत्मा हो, साक्षी हो। ये शरीर मरने वाला है, परिवर्तनशील है, पैदा होने वाला है। और इतना जान करके अपने आप में स्थिर हो जाओ, अपने आप में स्थिर हो जाओ। अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्माहम परमम पदम एवं समीक्षण आत्मानम आत्मन्याधाय निष्कले। मैं ब्रह्म हूं, ब्रह्म मैं हूं, इस प्रकार का निश्चय करो। समीक्षण, उसकी समीक्षा करो, अपने भीतर निधिध्यासन करो और स्थिर करो अपने आप में, अपने आप को। स्थिर हो गए नारायण। जैसे आदेश मिला गुरु का और परीक्षित स्थिर हो गए, आंख बंद कर ली, अपने आप में चले आए। उसी समय आत्मनिष्ठ हो गए, उनको बोध हो गया। सुखदेव जी महाराज ने पूछा और कुछ एक आधा दिन बढ़ा दूं कथा? ये जो घोषणा अर्जुन ने की थी, नष्टो मोह स्मृति लब्धा त्वत्प्रसादान मयाच्युत स्थितोस्मि गत संदेह करिष्ये वचनम तव। अर्जुन ने 18 अध्याय गीता सुनने के बाद घोषणा कर दी थी, मेरा मोह नष्ट हो गया, मैं आत्मस्थ हो गया हूं, अब मेरे लिए दुनिया में कोई कर्तव्य शेष नहीं है, केवल एक ही कर्तव्य शेष है, वो तुम्हारी आज्ञा का पालन करना। अब तुम कहोगे युद्ध करने के लिए मैं युद्ध करूंगा, और नहीं तो मैं महात्मा बन के जंगल में चला जाऊंगा।
यहां पर भी राजा परीक्षित ने यही बात बोली नारायण, बड़ी सुंदर। सिद्धोस्मि अनुग्रहितोस्मि भवता करुणात्मना श्रावितो यच्च मे साक्षादनादि निधनो विभु हरिः अज्ञानम च निरस्तम मे ज्ञान विज्ञान निष्ठया भवताम दर्शितम क्षेमम परम भगवतः परम। मेरा अज्ञान सारा मिट गया, शोक मोह जलन घृणा ईर्ष्या सब खत्म हो गए, मैं सिद्ध हो गया हूं। सिद्ध माने ज्ञान में स्थित हूं, मैं आत्मा बन गया हूं। मैं अब मैं शरीर नहीं हूं, मैं आत्मा हूं। पहले तो मैं शरीर था, अब मैं आत्मा हो गया हूं। अब ऐसे सैकड़ों तक्षक नाग भी आके इस शरीर को डसे तो भी मेरे को कोई दुख नहीं होगा, क्योंकि मैं तो आत्मा हूं, शरीर तो हूं नहीं। और तक्षक नाग भी डसेगा तो किसको डसेगा? इस शरीर को डसेगा। उन्होंने प्रार्थना की, प्रभु मैं थोड़ा ध्यान करना चाहता हूं। आदेश मिला शुकदेव जी महाराज का। शुकदेव जी महाराज जी का पूजन किया, तीन परिक्रमा की, साष्टांग प्रणिपात हुए और वहां से शुकदेव जी महाराज जी चले गए। नारायण बोलिए शुकदेव जी महाराज की, शुकदेव जी महाराज की। शुकदेव जी महाराज जी जाने के बाद राजा परीक्षित बैठ गए, हजारों हजारों महात्माओं के मध्य में पद्मासन लगा के बैठ गए और उसी समय समाधि का अनुभव करने लगे। देह से अतिरिक्त आत्मबोध में स्थित हो गए, तत्वनिष्ठा में बैठे हुए और इतने अंतरंग अवस्था में पहुंच गए नारायण, न उनको देश का पता है और न काल का पता है। उसी समय तक्षक नाग वहां पहुंचता है और उस शरीर को डसना चाहता है। उसके पहले ही उनके पंच प्राण पंच महाभूत में समाविष्ट हो गए। तक्षक नाग के काटने के पहले ही राजा परीक्षित का मोक्ष हो गया। केवल शरीर बैठा था वहां पर, उनकी जीवात्मा तो परमेश्वर में विलीन हो चुकी थी। तक्षक नाग ने आकर के उनको डसा और जीव विहीन शरीर को डसकर उसको आग के ढेर में बदल गया, अग्नि में उनका शरीर जल गया। नारायण उसी को मोक्ष बोलते हैं। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, सच्चिदानंद भगवान की
जय।
राजा की मृत्यु तक्षक के नाक के डसने से नहीं हुई भागवत के हिसाब से।
तक्षक के नाग के डसने से पहले ही राजा का सूक्ष्म शरीर समष्टि में विलीन हो गया था। फिर वो श्राप का क्या हुआ? दंशति स्म कुलांगारम। श्राप वहां मरने का नहीं था, केवल शरीर में डसने का था। शरीर तो डसा, पूरा तो हो गया ना। शौनक आदि हजारों ऋषियों को कथा सुना रहे हैं सूत जी महाराज। नैमिषारण्य में सूत जी महाराज ने सबके चरणों में नमन किया। नमो भगवते तस्मै कृष्णाय कुंठ मेधसे यत्पादाम्बुरुध्यानात् संहिता मध्यमामिमाम। सबके चरणों में प्रणाम किया सूत जी महाराज ने, भगवान के चरणों में प्रणाम किया और प्रणाम करके उन्होंने अनुमति ली, भगवान अब मैं अपनी कथा को विराम देना चाहता हूँ। नैमिष्य अरण्य में सूत जी महाराज ने कथा को विराम दे दिया। और मैं भी सभी साधु महात्माओं को नमन करते हुए, आत्मरूप आप सबको नमन करते हुए, प्रयागराज भगवान को नमन करते हुए, यमुना मैया, सरस्वती मैया, गंगा मैया, भरद्वाज मुनि को प्रणाम करते हुए यहीं पर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए भागवत भगवान की वृंदावन धाम की
जय, जय।
मैं बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ। हमारे बहुत सारे साधु महात्मा भागवती कथा सुनने के लिए मंच पर बैठते हैं, कुछ नीचे बैठते हैं। उनको देख करके मैं कथा बोलता था तो ज़्यादा उत्साह होता था। सभी महात्माओं को मैं प्रणाम करता हूँ। भूल से कोई शब्द मेरे मुख से निकला हो या आपका सम्मान नहीं हुआ हो तो मैं क्षमा चाहता हूँ। हमारे संगीतज्ञ वृंदावन से पधारे अशोक जी मिश्रा बहुत सुंदर गाते हैं, वर्षों से मेरे साथ हैं, उनको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ। आप उनके नाम से भी थोड़ा ताली वाली बजाए दो, अच्छा है। हमारे मनीष जी बहुत सुंदर तबला बजाते हैं, वो भी बहुत लंबे समय से हमारे साथ है, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे कीबोर्ड पर अन्ना जी, हम लोग तो अन्ना ही बोलते हैं, हमारे बड़े अन्ना हैं, अन्ना जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद। इस बार तो इन्होंने कीबोर्ड तो ऐसा बजाया ऐसा बजाया कि ऐसा तो भूतो न भविष्य। उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस माइक को देखने वाले भैया जी बैठे हैं, इन्होंने भी बहुत अच्छा माइक दिया, उनको भी हम बहुत बहुत धन्यवाद दे रहे हैं। Jai Paras चैनल वाले भैया जी, इस चैनल के माध्यम से और बहुत दीर्घ गंभीर भाव से बैठकर शूटिंग कर रहे हैं और पूरे दुनिया में ये कथा दिखा रहे हैं, उनको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ। आज चैनल वाले कोई व्यक्ति आए थे पारस से दोपहर को, उन्होंने आके मेरे को पूछा ये कैसे चल रहा है, कुछ कम ज़्यादा तो नहीं, टेक्नीशियन काम बराबर कर रहे हैं। हमने कहा कि वो इतना अच्छा कर रहे हैं कि हम भी बोले तो भी इतना अच्छा नहीं होता, क्योंकि टेक्नीशियन जो जानते वो हम नहीं जानते। समस्याएं हमारी हैं, समस्या उनकी नहीं है। समय की समस्या, बारिश की समस्या, आंधी तूफान की समस्याएं तो हमारी हैं। Jai Paras चैनल को भी मैं बहुत बहुत आशीर्वाद दे रहा हूँ, ये भी बहुत आगे बढ़े और भी कथाएं इनके माध्यम से हम लोग आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और हमारे मध्य में जबलपुर की माता जी आई हैं कथा सुनने के लिए, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। जौनपुर के भगत आए हैं, भरतपुर के आए हैं, जयपुर के आए हैं, महाराष्ट्र से हमारे अरविंद महाराज बड़े प्रसिद्ध साधु हैं, वो भी आए, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे पुरुषोत्तमानंद जी आए, उनको भी, शाश्वतानंद जी पुनः से पधारे हुए हमारे सुबोधानंद जी महाराज, और ये तीनों बैठे हैं महापुरुष, ये तो हमसे दीक्षित हैं। इन तीनों को भी हमारे स्वामी ब्रह्मेशानंद सरस्वती जी, स्वामी कृष्णानंद सरस्वती जी, स्वामी परिपूर्णानंद सरस्वती जी और दूसरे भी हमारे विजयानंद सरस्वती जी महाराज, वो भी संन्यास्त हो गए, वो भी बाहर चले गए 2 दिन रह के। और भी हमारे दो महात्मा संन्यास लिए, वो चले गए आलंदी, पता नहीं और कहीं चले गए। तो हमारे शाश्वतानंद जी तो बहुत पुराने हमारे चेले हैं ही, इनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे योगेश भैया जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने बहुत व्यवस्थाएं दी। और सबसे बड़ा धन्यवाद हमारे स्वामी जी महाराज कथा सुनने के लिए आए, आज प्रस्थान है उनका, स्वामी रंगानंद सरस्वती जी महाराज। और उससे भी ज़्यादा धन्यवाद मैं अपने बच्चों को देना चाहूँगा। इन बच्चों ने जितनी ही सेवा की है, गुरुकुल के बालक हैं, स्वामी अखंडानंद सरस्वती सेवा गुरुकुल जो इंदौर में है, उस गुरुकुल में करीब 25 बालक रहते हैं। बहुत अच्छे बालक हैं, अनुशासित हैं, पढ़ने में इनकी बड़ी रुचि है, सभ्य धर्मनिष्ठ हैं। इन्होंने पूरी कथा सुनी, ध्यान शिविर में भी बैठते हैं और आश्रम की सारी सेवा भी करते हैं। और उनको चलाने वाले हमारे राय सिंह, सभी बच्चों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ। और बच्चे अपने नाम से थोड़ा जोरदार ताली बजाओ।
सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप जितने लोग रह गए उसको भी, नहीं रहे उसको भी। और इस कथा के मध्य में एक बहुत बड़े महापुरुष हमारे आदरणीय संत श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ प्रस्थानत्रय के परम विद्वान <clears throat> Phaniraj जी जो आपके सामने विराज रहे हैं, उनकी धर्मपत्नी आदरणीय हमारे आदरणीय रमा जी, ये भी श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ और प्रस्थानत्रय के विद्वान, और दोनों की अनुपम जोड़ी है, अनुपम जोड़ी। वर्षों पहले हम लोग मिले और जब हम फणिराज जी का नाम अपने डायरी में नोट किया तो उस समय शायद मैंने लिखा नहीं होगा, उनका नाम मनी नोट किया था मैंने, फणिराज एंड मनी। तो मैं मनी मनी बोलता हूँ, लेकिन हमारी रमा जी, उनको भी मैं प्रणाम करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और वो शाही स्नान के समय रथ पर बैठ करके कितनी खुश हो रही थी, आहा, शाही स्नान आपने किया मेरे साथ, ये तो गौरव की बात है। और अभी जो इनको रहने की भी कोई व्यवस्था हम उतना दे नहीं पाए, तो उस समय हम ऐसी व्यवस्था देंगे उनके स्वास्थ्य के हिसाब से, उसके अंदर कूलर भी रखेंगे, उसके अंदर हीटर भी रखेंगे, <laughs> दवा के लिए, दवा रखने के लिए ज़रूरी पड़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें व्यवस्थित होगी और हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा समय ये जगह ज़्यादा मिले, बड़ा हॉल हो, बहुत विस्तार से 1000-2000 लोग बैठ सके। अभी हमारे गुरु काशनी शरणानंद जी महाराज जी भी आने वाले थे, उन्होंने बोला था कि आप जब चाहे तब ले जाओ हमको। वो 3 तारीख को नहीं आना चाह रहे थे, लेकिन इतने बड़े महापुरुष को आज बुला सकते थे हम लोग, है ना। आज आते उनका जरूर आशीर्वाद मिलता, और आशीर्वाद तो मिल चुका है। मलुक पीठाधीश्वर जी महाराज जी को आगमन हुआ, जगन्नाथ धाम के हंसाचार्य जी महाराज जी का आगमन हुआ, लेकिन मेरा मन अतृप्त है, बहुत सारे हमारे महात्मा लोग आ नहीं पाए, इसकी पूर्ति हम करेंगे जरूर हरिद्वार के कुंभ में। भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
भवे भवे यथा भक्ति
भवे भवे यथा भक्ति
पादयोस्तव जायते
पादयोस्तव जायते
तथा कुरुष्व देवेश
तथा कुरुष्व देवेश
नाथस्त्वं नो यतः प्रभो।
नातस्त्वं नो यथा प्रभो।
नाम संकीर्तनं यस्य
नाम संकीर्तनं यस्य
सर्वपापप्रणाशनं
सर्वपापप्रणाशनं
प्रणामो दुःखशमन
प्रणामो दुःखशमन
तन्नमामि हरिं परं
तन्नमामि हरिं परम।
तन्नमामि हरिं परम,
तन्नमामि हरिं परं, तन्नमामि हरिं परम।
तन्नमामि हरिं परम। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, भागवत भगवान की, गंगा मैया की, यमुना मैया की, सरस्वती मैया की, प्रयागराज धाम की, भरद्वाज जी महाराज की, सभी संतों की जय।
जय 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 श्री राधे।
जय श्री राम। आप बोले 2 मिनट।
शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्य कृतो वंदे भगवंतो पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेद विभागिने व्योमवद व्याप्त देहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ओम शांति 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 ओम। प्रेम से बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, सतगुरुदेव भगवान की, श्रीमद् भागवत महापुराण की, आदि गुरु शंकराचार्य जी महाराज की, सत्य सनातन धर्म की, धर्म की अधर्म का, प्राणियों में विश्व का हर हर महा अखिल ब्रह्मांड नायक परमात्मा सदगुरुदेव की असीम अनुकंपा से भारत देश उत्तर प्रदेश प्रांत तीर्थराज प्रयाग में हम आप लोग बैठ करके ऐसे महापुरुष से श्रीमद् भागवत महापुराण श्रवण किया 7 दिनों से। हमारे श्रीमद् परमहंस परिव्राजक आचार्य श्रोत्री ब्रह्मनिष्ठ अनंत श्री विभूषित श्री श्री 1008 स्वामी प्रणवानंद जी महाराज सरस्वती, जो कि हर एक विद्याओं में, चाहे व्याकरण में हो, चाहे न्याय में हो, चाहे वेदांत में हो, चाहे पुराण में हो, हर एक चीज़ों में पारंगत हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है, ना परिचय देने की ज़रूरत है। और हमारे ऊपर भी आपने अनुग्रह किया कि कम से कम 2 ही घंटे हमें श्रवण करने को मिला पहली बार, और मुझे बहुत आनंद हुआ। और यह सच्चाई है, हम आपके साथ थे, हैं, रहते रहेंगे, लेकिन हम धर्म संकट में पड़ गए।
और छले भी गए। और सच्चाई ये है कि दोनों को उसका परिणाम भोगना पड़ा और आगे आने वाले दूसरे को करेगा। हम आप तो जैसे साधु हैं सह लिए, लेकिन कपिल भगवान के दरबार में कोई ऐसा बैठा हुआ था जो कि मतलब है कि तीर्थराज प्रयाग में कुंभ में ना रहने की वेदना में था, और मैंने उसकी उस समय की व्याकुलता और वेदना को ना देख सका। कपिल भगवान के दरबार में मैं एक कपिल भगवान का सपूत हूँ और जो है वो कुंभ ना करे, उसकी भावना में बह करके हमने ऐसा जो है क्या कहते हैं उसको आश्वासन दे दिया था और कोई बात नहीं थी, ना वो मेरा भगत है, ना रहेगा और ना आने वाले समय में रहेगा, क्योंकि लेकिन वो काल नेमी रूप धारण कर लेते हैं समाज में ऐसा लोग। सच्चाई ये है, वो हनुमान जी जैसे जब करे गए तो हमारी आपकी क्या औकात है जो कि हम उस वेदना में रहे, अब नहीं रहे। क्योंकि जब आपकी मैंने श्रीमद् BHAGWAT KATHA सुनी, आपने हमारे ऊपर अनुग्रह किया, अनुग्रहित तो अस्मि। तो और इसी प्रकार से क्योंकि भागवत जी सनत कुमार ने कहा सदा सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा यश श्रवण मात्रेण चित्तम हृदय चित्तम समाश्रित, कि मतलब हमेशा श्रवण करनी चाहिए, नहीं कि एक दिन छुट्टी मिल गई। यश श्रवण मात्रेण हरिश्चित्तम समाश्रित, कि भगवान हरि आपके चित्त में कथा मात्र श्रवण करने से ही बैठ जाते हैं, आपकी सारी वासनाएं जो है नष्ट कर देते हैं। और जैसा जो रहता है वैसे उसको, जैसे देखा आपने जो है क्या कहते हैं भगवान ने ऊखल में है, ऊखल में क्यों खल के ऊपर बैठ करके खल को तारा। सच्चाई ये है कि जो है लोहे से लोहा काटा जाता है जिससे दोष ना लगे। हाँ, इसलिए जो है महाराज जी हमारे सब प्रकार से हमारे बड़े गुरु भाई हैं, हमारे अखाड़े में विद्वानों में अग्रणी हैं सब प्रकार से। और ज़्यादा ना कह के भविष्य में हम आपका मार्गदर्शन मिलता रहेगा और लेते रहेंगे।
हमारे स्वामी जी महाराज, आइए आइए स्वामी जी, आइए
और हम अब महाराज जी से प्रार्थना करेंगे आगे प्रोग्राम करें और हम चलते हैं अपने शिविर की तैयारी की ओर।
आइए स्वामी जी आइए।
और मुझे बहुत आनंद आ रहा कथा सुन करके। प्रेम से बोलिए सच्चिदानंद भगवान की एक।
जय हो। श्री भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
ये अमर ग्रंथ, ये मुक्ति पंथ, ये पंचम वेद निराला, नवी ज्योति जगाने वाला।
ये अमर ग्रंथ, ये मुक्ति पंथ, ये पंचम वेद निराला, नव ज्योति जगाने वाला।
हरि नाम यही, हरि ज्ञान यही,
हरि नाम यही, हरि ज्ञान यही,
जग के मंगल की आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
ये शांति गीत पावन पुनीत, पापों को मिटाने वाला, हरि दर्श कराने वाला। ये
पावन पुनीत, पापों को मिटाने वाला, हरि दर्श कराने वाला।
ये सुख करणी, ये दुख हरणी,
ये सुख करणी, ये दुख हरणी,
श्री मधुसूदन की आरती, पापियों को पाप से है तारती। श्री
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से।